नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका वहीं चीर परिचित दोस्त, पुना उपस्तित हूं दोस्तों, आप सभी की सेवा में एक और नया नुस्खा लेकर के दोस्तों, जो आपके लिए ओल्वेज लावकारी सावित होता है और होगा आज हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों अनिद्रा पर जिहां दोस्तों ये एक आम प्रोब्लिम है रात को सुने से पहले अगर आप इस जादुई और शधी का एक चम्मच इस्तिमाल करते हैं फिर आपके अनिद्रा छूम अंतर हो जाएगी दोस्तों आधी रात में निंद ख कर कोई इस बीमारी से पिलित है दोस्तों आज कल की भाग दोड़ भरी जिन्दगी में इतना ज्यादा दिमागी तनाव बढ़ गया है कि दिमाग को रिलैक्स करने का मौका ही नहीं मिलता है दोस्तों जिसकी वजह से बहुत सी बीमारियां पैदा हो जाती है इन्हीं में से एक है अनिद्रा जी हां यूँ कह सकते हैं आप कि नींद का ना आना यह एक आम बीमारी है दोस्तों आज की डेट में हम ऐसा नुस्खा लेकर करके आए हैं दोस्तों जो आपको इस बीमारी से मिजात दिला देगा और इस और शदी को बनाने में जिन चेजों का इस्तेमाल ह होना है दोस्तों वो आपके घर में हमेशा से उपलब्ध होती हैं जिहां दोस्तों हम बात कर रहे हैं नमक और चीनी की जिहां सही सुना आपने नमक और चीनी ये दोनों शरीर में हार्मोंस को नियंतरित करते हैं और कोशिकाओं द्वारा भोजन के पाचन में मदद करते है ये सेल चार्ज के रूप में कारिय रूप में ग्लुकोज माइटोकांडरिया के लिए अवश्यक है ये शरीर को उर्जा और सोडियम बैलेंस करने में मददगार है इसके अलावा शकर शरीर के लिए एक संदेश भेजता है कि यह अब तनाव हर्मोन से रिलिज करने की जरूरत नहीं है और नमक एक होमियोस्टेटिक स्थिती को बनाए रखता है एडे नाइल के नियंतरन के द्वारा आएए अब जानते हैं कि इस मिस्रन को बनाने का तरीका क्या है दोस्तों सबसे पहले समगरी 2 टेबल इस्पोन प्योर पिंग हिमालेँ सी साल्ट जी हाँ आप दो चम्मच नमक ले लीजिए दोस्तों 2 टेबल इस्पोन औरगेनिक ब्राउन सुगर ले लीजिए यानि कि जो भूरी चीनी होती है दोस्तों उसका इस्तिमाल करें हाइट की जगा और पांच टेबल स्पून हनी यानि की शहद ले लें दोस्तों अब इसे बनाने की वीधी इन सभी और शधियों को एकांच की बरतन में भर कर अच्छी तरह मिला लीजिए और सोने से पहले एक चमच अपने मुह में डाल लें आपको अच्छी निदा आएगी दोस्तों हाँ ध्यान रखें जिन लोगों को सुगर या बीबी की प्रोब्लेम्स हैं वो इसका सेवन ना करें रात को सोने से पहले इस जादूई और शधि का एक चमच अगर आप मुह में रखते हैं दोस्तों तो आपको कलपना से भी परे रिजल्ट्स मिलेंगे दोस्तों तो आज की हमारी और शधि या यू कहें नुस्खा रहा दोस्तों कि अनिद्रा को कैसे भागाएं अनिद्रा को भागाने के लिए बस कुछ ज्यादा नहीं करना है आपको नमक चीनी और शहद का मिश्रण कीजिए रात को सोने से पहले मुह में एक चमच ले लिजिए सोजाईए आपको बहुत अच्छी निद्राएगे अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और नई और शधि या नुस्खा ले करके तब तक के लिए धन्यवाद